Hello guys, this is Nikhil and you guys are watching AS Tarot. आज हम करने वाले हैं टोरस वालों के लिए रीड, जिनके बारे में टोरस राशि वाले सोच रहे हैं वो टोरस वालों के बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या है टोरस वालों के पर्सन की करंट फीलिंग्स, करंट सिचुएशन, इन सभी सवालों के जवाब जानने की कोशिश हम आज अपनी इस रीडिंग में करेंगे। साथ ही साथ हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या गाइडेंस यूनिवर्स की तरफ से हमें मिल रही है, क्या गाइडेंस मदर यूनिवर्स हमें देना चाहती हैं, क्या बताना चाहती हैं फ्यूचर के लिए। इन सभी सवालों के जवाब जानने की कोशिश आज की अपनी इस रीडिंग में हम करेंगे। सभी व्यूअर्स से मैं कहना चाहूँगा, मेरी रीड जो है जेंडर स्पेसिफिक नहीं रहेगी, सो आप लोग अपने जेंडर के हिसाब से अपने आप से कनेक्ट करें इस रीडिंग को, और पॉजिटिव वाइब में होके बैठना है सभी को, नेगेटिव बिल्कुल भी नहीं होना है। तो देखते हैं, देखिए। सो टोरस वालों, देखिए मुझे दिख रहा है आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ आपकी लाइफ में आती हुई मुझे दिख रही हैं, नए नए अपॉर्चुनिटीज़ आपकी लाइफ में आने वाली हैं। अपॉर्चुनिटीज़ कैसे, देखिए आपकी जो सोर्स ऑफ इनकम है वो मुझे बढ़ते हुए दिख रहे हैं, और हो सकता है आप सोच भी रहे हो अपने जो कैरियर है उसको आगे बढ़ाने की या अपने कैरियर में और कुछ स्किल्स ऐड करने की, तो वो चीज़ मुझे यहाँ पे होती हुई दिख रही है। देखिए, सो स्टार्ट करते हैं हम। देखिए जैसे कि मैंने पहले ही कहा, अपॉर्चुनिटीज़ देखिए काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ आपकी लाइफ में आती हुई मुझे दिख रही हैं, और आपका जो फ्यूचर है वो देखिए अच्छा हो, होता हुआ मुझे दिख रहा है। आप फ्यूचर में काफ़ी ज़्यादा मुझे रिलैक्स्ड दिख रहे हैं, रिलैक्स करते हुए मुझे दिख रहे हैं फ्यूचर में, क्योंकि आपकी लाइफ में देखिए अपॉर्चुनिटीज़ तो आ ही रही हैं, साथ ही साथ देखिए आपके जो पर्सन हैं आपकी लाइफ में उनकी भी एंट्री हो रही है। यहाँ पे मैं बता दूँ, अगर आप सिंगल हैं तो आपके लाइफ में कोई नया पर्सन आता हुआ मुझे दिख रहा है। अगर आप ऑलरेडी एक रिलेशनशिप में हैं तो मैं बता दूँ आपके जो पर्सन हैं उनसे आपकी शादी हो सकती है, होने के बहुत ज़्यादा चांसेस यहाँ पे दिख रहे हैं। और साथ ही साथ अगर आप लोग ऑलरेडी हस्बैंड वाइफ हैं, स्पाउस है, आप लोगों का लड़ाई झगड़ा या सेपरेशन वाला सीन चल रहा है, तो वो चीज़ मुझे यहाँ ख़त्म होती हुई दिख रही है, क्योंकि आपके पर्सन को यहाँ आपकी नीड समझ आ रही है। देखिए थ्री ऑफ पेंटिकल आया तो थ्री ऑफ पेंटिकल मुझे ये बता रहा है आपके जो पर्सन हैं उनको ना आपकी जो ज़रूरत है या आपकी जो वैल्यू है वो समझ आती हुई मुझे दिख रही है अपनी लाइफ में। उनको दिख रहा है आपकी क्या वैल्यू है अ, उनकी लाइफ में, उनके लिए क्या वैल्यू रखते हैं आप। और देखिए <clears throat> यही रीज़न है कि वो आपके साथ अपनी जो लाइफ है, आगे की लाइफ है वो सोच रहे हैं, आपकी साथ अपनी फ्यूचर लाइफ वो बिताना चाहते हैं और सोच भी रहे हैं, प्लानिंग चल रही है उनके माइंड में। क्योंकि देखिए नाइट ऑफ सोर्ड्स मुझे क्या बता रहा है, नाइट ऑफ सोर्ड्स उनको ऐसा लगता है आपके मतलब इस पॉइंट पे उन्हें ऐसा लग रहा है कि उनकी लाइफ ना आपके बिना बिल्कुल बेकार है, आपके बिना उनकी लाइफ में कुछ नहीं है। और मतलब बुरी रात उन्हें ऐसा लगता है कि आपके बिना उनकी रात जो है वो काफ़ी ज़्यादा अंधेरी और बुरी है। सो देखिए आपको यहाँ पे अपना स्ट्रेंथ मानते हैं, आपसे इतने ज़्यादा वो इन्फ्लुएंस्ड हैं या फिर मैं कहूँ इतने ज़्यादा आपकी तरफ अट्रैक्टिव अट्रैक्टेड हैं कि आपको वो अपनी स्ट्रेंथ मानते हैं। बट क्या है कि वो फैमिली प्रेशर में या फिर दूसरों के सिखाए में ज़्यादा चलते हैं, या हो सकता है दूसरों का जो अ, दूसरों का जो भी आपके लिए नज़रिया है वो उन्हें ना आपसे दूर करने की कोशिश करते हैं। सो यही रीज़न है बीच-बीच में आपके पर्सन के साथ आपकी लड़ाई झगड़े चलते हैं या फिर आप लोगों के बीच थोड़ा-सा मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट होती हैं। तो वो यही वजह है कि उनके जो फ्रेंड सर्कल है या उनका जो फैमिली जोन है वो आप लोगों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करता है। सो यही चीज़ मुझे यहाँ पे भी दिख रही है। सो नेक्स्ट कार्ड देख लेते हैं क्या है next card. The Hermit, Four of Cups, देखिए द डेथ और द रीबर्थ आया है। सो द डेथ और द रीबर्थ बहुत ही रीबर्थ बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव कार्ड है, बहुत ही ज़्यादा अपने अंदर ये पॉजिटिविटी रखता है। और देखिए क्या बता रहा है द डेथ तो मुझे ये बताता है कि देखिए आपकी जो लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स हैं वो ख़त्म होनी है, वो ख़त्म होएंगी अब। काफ़ी टाइम से आपकी लाइफ में ना काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स चल रही थी, कोई चेंज नहीं था आपकी लाइफ में और काफ़ी ज़्यादा ना फ्रस्ट्रेट हैं इस लाइफ से मुझे दिख रहा है। तो ये चीज़ मुझे ख़त्म होती हुई दिख रही है, रीबर्थ होता हुआ मुझे दिख रहा है। आपकी जो पर्सनैलिटी है, जो पर्सोना है आपका, वो बिल्कुल अलग होता हुआ दिख रहा है। आप उभर के आएंगे, आपकी जो पर्सनैलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा अ, बिल्कुल नई होती हुई मुझे दिख रही है। और क्या दिख रहा है देखिए, आप ना यहाँ पे अपनी ग्रूमिंग पे काम करते हुए मुझे दिख रहे हैं। आप चाहे मेल हैं चाहे फीमेल हैं, बट यहाँ आप अपनी ग्रूमिंग के लिए, अपने आप को ग्रूम करने के लिए, अपने आप को थोड़ा सा प्रेजेंटेबल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। सो यही चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है। क्यों ऐसा कर रहे हैं आप? क्योंकि देखिए आप, आपका जो ओरा है, आपकी जो नेचर है, या मैं कहूँ आपकी अंदर से आप काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हैं, ब्यूटीफुल हैं अंदर से। बट आप ना अपनी जो आउटर साइड है या मैं कहूँ आपकी जो लुक्स हैं, आप उस पर ध्यान नहीं देते हैं, जिस वजह से आपको काफ़ी टाइम, काफ़ी बार रिजेक्शन फेस करना पड़ता है। आपके जो क्रश हैं या जिसको आप लाइक करते हैं, वो बहुत बार मोस्ट प्रोबेबली आपकी जो लुक्स हैं उनके ऊपर रिजेक्ट आपको कर देते हैं। क्योंकि देखिए ऐसी बात नहीं है कि लुक्स में आप ख़राब हैं, लुक्स में आप बुरे हैं, लुक्स में आप काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। बट बात क्या है यहाँ पे, आप खुद को ना ग्रूम्ड नहीं रखते हैं, खुद को प्रेजेंटेबल बनाकर नहीं रखते हैं। सो यही रीज़न है कि लोग आपसे ना दूर बनाने, दूरी बनाने की कोशिश करते हैं और यही वजह है कि अब आप खुद को थोड़ा सा प्रेजेंटेबल बनाने की, थोड़ा सा स्मार्ट बनाने की कोशिश में लगे हुए हैं। और देखिए क्या आया है, आप ना इस टाइम पे काम बहुत कर रहे हैं, काम खुद को आगे बढ़ाने के लिए, आपका जो कैरियर है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा आप काम कर रहे हैं, आगे बढ़ाने की खुद को कोशिश कर रहे हैं। इसी वजह से आप मुझे काफ़ी ज़्यादा थके हुए फील लग रहे हैं, ऐसा लगता है कि आप थका हुआ फील कर रहे हैं अंदर ही अंदर। आप ना काफ़ी ज़्यादा खुद को थका थका महसूस कर रहे हैं और आपको यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेक लेना है। देखिए <coughs> सॉरी, फोर ऑफ कप्स यही बता रहा है कि यहाँ पे आपको थोड़ा सा ब्रेक लेना है। जो भी आपका हेक्टिक शेड्यूल आपने बनाया हुआ है, बिज़ी चल रहे हैं, बिज़ी लाइफ आपने की हुई है, थोड़ा सा यहाँ पे आपको ब्रेक लेना है और अपने कैरियर से कुछ दिन के लिए ब्रेक लीजिए थोड़ा सा। और थोड़ा ना सोशली थोड़ा एक्टिव होने की ज़रूरत है। एक्टिव मतलब फ्रेंड बनाने की या फिर ये वो नहीं, मतलब थोड़ा सा आपको अपने को ना थोड़ा सा टाइम देना है। टाइम कैसे देना है भाई, थोड़ा सा खुद को रिलैक्स कीजिए। आपका जो माइंड है अनस्टेबल मुझे यहाँ पे दिख रहा है, क्योंकि आप काम बहुत कर रहे हैं। काम अपने जो जो भी आपका कैरियर है, जिस भी फील्ड में आप हैं, उसमें आप काफ़ी ज़्यादा मगन इस टाइम पे मुझे दिख रहे हैं। तो मुझे यही चीज़ दिख रही है, आपको थोड़ा सा ब्रेक लेके खुद को टाइम देना है और आपको जो आपके आसपास के लोग हैं, लाइक आपकी फैमिली हुई, आपकी जो भी आपका फ्रेंड सर्कल है, ज़्यादा तो आपके फ्रेंड होते ही नहीं हैं टोरस वालों के, क्योंकि इनको धोखा बहुत मिलता है। जो भी इनके फ्रेंड बनते हैं वो सिर्फ इनसे फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं। सो यही चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है। बट जो भी आपके एक दो फ्रेंड हैं या आपकी फैमिली है, उनके साथ टाइम स्पेंड कीजिए, उनसे बात कीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको एक ब्रेक की ज़रूरत है, ब्रेक लेना है आपको। और देखिए द हर्मिट आया है। द हर्मिट मुझे क्या बता रहा है, आपको हर्मिट भी मुझे यही बता रहा है कि आपको थोड़ा मेंटल पीस की जहाँ पे ज़रूरत है, तो मेंटल पीस आपको ऐसे ही मिलेगा कि आपके जो नियर वन हैं, जो आपके फैमिली है, जो फ्रेंड है, उनके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कीजिए। सो that यहाँ पे आपको मुझे थोड़ा पीस मिलता हुआ दिख रहा है, क्योंकि आपने अपनी लाइफ ना बहुत हौच-पौच कर ली है, बहुत ज़्यादा बिज़ी अपनी लाइफ बना ली है। कोई क्वेश्चन है आप लोगों का तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, मैं रिप्लाई दूंगा आप लोगों का। सो, देखते हैं nine of pentacles, knight of pentacles and nine of pentacle, साथ में फाइव ऑफ वॉन्ड्स। सो देखिए ये जो चीज़, ये जो कार्ड्स निकल के आए हैं, ये उनके लिए हैं जो स्टूडेंट्स हैं, जो पढ़ रहे हैं, उनके लिए ये कार्ड्स आए हैं निकल के। बात उनकी कर लेते हैं यहाँ पे पहले। सो देखिए जो स्टूडेंट हैं, मुझे दिख रहा है अगर आपने कोई स्ट्रीम अपनी चुनी है, जिस भी फील्ड को आपने चुना है उसमें कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है, सो आपको यहाँ पे हार्ड वर्क करना करना पड़ेगा। करते हुए मुझे आप दिख रहे हो, क्योंकि आपने स्ट्रीम ही ऐसी चुन ली है जिसमें काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क है। सो हार्ड वर्क के साथ साथ कंपटीशन भी काफ़ी है। सो यहाँ पे आपको थोड़ा सा हार्ड वर्क नहीं, थोड़ा स्मार्ट वर्क करना है। अपनी जो स्किल्स हैं उन पे ध्यान दीजिए। आपकी जो एग्ज़ाम के लिए जो आपकी रणनीति है, जो आपकी शेड्यूल है, या फिर मैं कहूँ जो भी आपने रूटीन बनाया है ना, थोड़ा उसको स्मार्टली बनाइए।
आपको यहाँ पे ऐसा नहीं है कि भेड़ चाल चलनी है, दूसरों की तरह तैयारी करनी है जैसे वो रटने की कोशिश करते हैं। नहीं, यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करना है, आपकी जो स्किल्स हैं उनको बेटर करना है। थोड़ा देखिए माइंड से काम लीजिए, क्वीन ऑफ कप्स यही बता रहा है। थोड़ा आप रिलैक्स करिए खुद को और थोड़ा माइंड से काम लीजिए, थोड़ा दिमाग से सोचिए, ठंडे दिमाग से सोचिए, क्योंकि अ, अगर देखिए आप भेड़ चाल चलेंगे या फिर दूसरों की होड़ करेंगे तो आप सक्सेस नहीं अचीव करेंगे। बट यहाँ अगर आप अपने मन की सुनेंगे, आप स्मार्ट वर्क करेंगे तो चीज़ें बेटर दिख रही हैं मुझे यहाँ पे। देखिए आपको सक्सेस भी मिलती हुई दिख रही है और साथ ही साथ ये जो आपने फील्ड चुनी है ये आपको फाइनेंशियल गेन्स भी काफ़ी देगी। बट आपको यहाँ पे हार्ड वर्क नहीं स्मार्ट वर्क करना है, सो that आप एक सक्सेस को अचीव करें। देखिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स मुझे यही बता रहा है, अगर आप अपनी जो शेड्यूल है, रूटीन्स हैं या फिर जो आपके प्लानिंग है उनको अगर आप सही ढंग से लेके चलते हैं तो आप अचीव करेंगे सक्सेस को, और वो जो सक्सेस होगी वो आपको काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियल गेन्स आगे जाके देगी फ्यूचर में, कैरियर में। ये चीज़ आपकी काफ़ी हेल्प करती हुई मुझे यहाँ पे दिख रही है। सो स्टूडेंट्स, आपको थोड़ा सा अपने माइंड को स्टेबल रखना है, रिलैक्स रखना है और आपकी जो फ्रेंड है या फिर जो आप दूसरों को देख के अ, सोच रहे हैं ना, इन्फ्लुएंस हो रहे हैं कि मुझे भी ये करना है या मुझे भी ऐसे करना है, सो वो चीज़ मत कीजिए। आपको थोड़ा सा अपने प्लानिंग्स पे काम करना है, स्मार्ट वर्क कीजिए, थोड़ा माइंड को रिलैक्स करके ना थोड़ा सा तब आप सोचिए, तब आपको चीज़ें बेटर दिखेंगी, आपको और ज़्यादा रास्ते दिखेंगे। और एक चीज़ मैं यहाँ पे बता दूँ कि <clears throat> आप ना अपनी जो प्लानिंग्स हैं या फिर आपकी जो भी गोल्स हैं या फ्यूचर में आप सोच रहे हैं वो आपको किसी के साथ शेयर नहीं करना है, आपको अपने मन में रखना है, मन में ठान के रखिए और आपको वो चीज़ अचीव करनी है। जब आप अचीव करेंगे तब आपके फ्रेंड्स और फैमिली सबको अपने आप दिखेगा आपका रिज़ल्ट। बट आपको यहाँ पे किसी के साथ ढिंढोरा नहीं पीटना है, किसी के साथ आपको शेयर नहीं करनी है अपनी प्लानिंग्स। सो नेक्स्ट कार्ड में देख ले देख लेते हैं क्या निकल के आने वाला है। देखिए टोरस वालों, आपकी फैमिली में ना मुझे काफ़ी ज़्यादा अब खुशियाँ दिख रही है, खुशियाँ आपकी फैमिली में आती हुई दिख रही हैं। देखिए तीनों ही कार्ड काफ़ी ज़्यादा ना पॉजिटिव निकल के आए हैं आपकी लाइफ में। आपकी जो फैमिली है उसमें चीज़ें अनस्टेबल सी मुझे दिख रही हैं। फ्यूचर पास्ट में अनस्टेबल हो गई थी, आउट ऑफ कंट्रोल भी कह सकते हैं कि इतनी प्रॉब्लम्स हो गई थी कि आउट ऑफ कंट्रोल ही चीज़ें लग रही थी। बट यहाँ पे घबराने की ज़रूरत नहीं है। फ्यूचर में आपकी फैमिली भी देखिए एक साथ है आपकी फैमिली और एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। आपकी घर में फंक्शन आते हुए मुझे दिख रहे हैं। सो तैयारी कीजिए, फंक्शन आपके फैमिली में आने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे मुझे दिख रहा है आपकी फैमिली में सब साथ हैं और खुशियाँ आपकी फैमिली में आती हुई दिख रही हैं। फंक्शन होने वाला है, हो सकता है कोई फैमिली मतलब आपकी कोई फैमिली मेम्बर की मैरिज हो। सो वो चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है काफ़ी ज़्यादा। आप इस चीज़ को एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। देखिए, औरों का तो पता नहीं, बट आप इस चीज़ को काफ़ी एंजॉय करेंगे फ्यूचर में जो ये इवेंट्स होने वाले हैं, बहुत ही ज़्यादा आपको खुशियाँ देने वाले हैं। और आप देखिए, उसके अलावा मुझे क्या दिख रहा है, आपके लाइफ में फेम आता हुआ दिख रहा है। देखिए, आप जिस भी फील्ड में हैं उस फील्ड में आपको फेम मिलता हुआ दिख रहा है, क्योंकि आप, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही कहा, आप स्टेबल नहीं हैं, अपने कैरियर को लेके आप लगे हुए हैं, बस लगे हुए हैं मेहनत करने में। सो वो चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है, आपको ना फेम मिलता हुआ दिख रहा है, आपके हार्डवर्क की वजह से फेम मिलने वाला है आपको, और इस चीज़ को भी आप काफ़ी एंजॉय करते हुए दिख रहे हो। सो देखिए, खुशियाँ तो आपकी लाइफ में आती हुई मुझे हंड्रेड वन परसेंट दिख रही हैं, और आपकी फैमिली में भी काफ़ी ज़्यादा पीस, काफ़ी ज़्यादा शांति रहने वाली है। सो आपको अब किसी चीज़ की आ, सोचने की या डरने की ज़रूरत नहीं है। सो नेक्स्ट कार्ड मैं देख लेता हूँ क्या निकल के आने वाला है। टेन ऑफ स्वॉर्ड्स आया है, जिसके साथ सेवन ऑफ कप आया है। तो देखिए क्या दिख रहा है, आपके जो पर्सन है इस टाइम पे आपको काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे हैं, बैडली मिस कर रहे हैं। मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था, इस टाइम पे, इस पॉइंट पे आपके पर्सन को आपकी वैल्यू का पता चल रहा है, आपकी जो वैल्यू है वो उन्हें पता चल रही है। यही वजह है वो इस टाइम पे आपको काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे हैं, खुद को काफ़ी ज़्यादा अकेला फील कर रहे हैं, और वो ना आपके साथ कम्युनिकेट करना चाहते हैं। इस टाइम पे जब आप रीडिंग सुन रहे हैं, वो आपके साथ कम्युनिकेट करना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, अपने मन की बात, उनका जो लाइफस्टाइल है, जो उनकी दिनचर्या है, या मतलब कुछ भी आपके साथ बात करनी है, उन्हें बहाना चाहिए। इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ तो उन्हें बहाना चाहिए, बस कैसे भी कैसे भी आपके साथ बात हो जाए, ये वो सोच रहे हैं, बात करना चाहते हैं आपको और याद कर रहे हैं। देखिए, उनकी लाइफ में जो भी होता है, छोटे बड़े इवेंट, वो आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। बहुत खुशी मिलती है उनको इस चीज़ से कि आपके साथ अपनी लाइफ का एक एक पल जो भी उन्होंने बिताया है, जो उनकी लाइफ में चल रहा है, वो सब आपसे शेयर करने के बाद काफ़ी ज़्यादा वो खुश फील करते हैं। तो यही चीज़ मुझे यहाँ दिख रहा है, आपके पर्सन की लाइफ में देखिए काफ़ी ज़्यादा उदासी इसलिए है कि वो आपको मिस कर रहे हैं और आपके साथ अपनी जो भी चीज़ें हैं वो शेयर करना चाहते हैं।
So seven of pentacles आया है। देखिए सेवन ऑफ पेंटिकल मुझे ये बता रहा है आपके जो पर्सन है आपको स्टॉक कर रहे हैं, आपकी जो सोशल मीडिया है या फिर आपकी जो पिक्स आपने उनको शेयर की हैं या फिर जो आपकी चैट्स है उनको देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे वो काफ़ी ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं, स्टॉक कर रहे हैं और आपके साथ जो उन्होंने पल बिताए हैं ना, उन पलों को वो याद कर रहे हैं। यहाँ पे कुछ ऐसा हुआ है, हो सकता है उनकी फैमिली में कुछ लड़ाई झगड़ा हुआ हो या हो सकता है कुछ किसी ने उन्हें कहा हो, इस वजह से भी वो थोड़ा सा मेंटली परेशान हैं और आपके साथ कम्युनिकेट करना चाहते हैं, अपनी बातें आपसे शेयर करना चाहते हैं, मिस आपको कर रहे हैं। और स्टॉक तो देखिए आपका कर ही रहे हैं सोशल मीडिया पे, हो सकता है कोई फेक प्रोफाइल बना के भी आपको स्टॉक करते हों, आपकी जो प्रोफाइल्स हैं उनको स्टॉक करते हों फेक प्रोफाइल बना के कि आप क्या करते हैं सोशल मीडिया पे, आप किससे बात करते हैं या कब आप ऑनलाइन आते हैं, क्या अपलोड करते हैं, क्या पोस्ट करते हैं, ये सब चीज़ें वो यहाँ पे स्टॉक करते हैं, ऑब्ज़र्व करते हैं आपकी जो एक्टिविटीज़ हैं उनको। क्योंकि आपके जो पर्सन हैं वो काफ़ी ज़्यादा ना शार्प माइंडेड हैं और वो काफ़ी ज़्यादा ना तेज़ हैं। यही रीज़न है कि वो आपको ना स्टॉक काफ़ी करते हैं और स्टॉक के साथ साथ ऑब्ज़र्व भी काफ़ी करते हैं आपकी जो एक्टिविटीज़ होती है उनको। सो गाइज़ ये थी आज आप लोगों के लिए रीड। आई होप आपके साथ रीडिंग रेजोनेट करेगी, आपको रीडिंग अच्छी लगी होगी। और अगर रीडिंग रेजोनेट ना करे तो बिल्कुल दिल छोटा मत कीजिएगा, मैं बहुत जल्दी दूसरी रीडिंग के साथ आऊँगा, वो आपके साथ ज़रूर रेजोनेट करेगी। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। Bye bye, take care.